Good evening all of you, good evening बच्चों। BSc BEd third year and BSc second year medical and non medical students, आज हम लैम्बर्ट लॉ का पार्ट सेकंड करने जा रहे हैं। लैम्बर्ट लॉ ने क्या बताया था, फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ बच्चों। लैम्बर्ट लॉ ने क्या बात बताई थी, मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। लैम्बर्ट लॉ का मतलब क्या है, what is Lambert law? Lambert law को बताने जा रहा हूं बच्चों, जल्दी बता दो, नहीं तो मैं बताने जा रहा हूं आपको। लैम्बर्ट लॉ ये कहता है कि जब किसी मोनोक्रोमेटिक लाइट को, what is monochromatic, जो सिंगल वेवलेंथ होती है जिसकी, जिसकी एकल तरंग दैर्ध्य होती है, उस लाइट को, मोनोक्रोमेटिक लाइट को किसी एब्जॉर्बिंग मीडियम पर जब इंसिडेंट किया जाता है, वो लाइट को इंसिडेंट किया जाता है, तो जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ती है उस मीडियम की, जैसे जैसे उस मीडियम की डिस्टेंस इंक्रीज होती है, वैसे वैसे उसकी इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आता है इंसिडेंट लाइट की। आपतित विकिरणों को जब किसी माध्यम में गुजारा जाता है, आपतित विकिरणों को, है ना, इंसिडेंट लाइट को, कौन सी इंसिडेंट लाइट, मोनोक्रोमेटिक लाइट को जब इस मीडियम में से पास थ्रू किया जाता है, जैसे जैसे मीडियम में होकर के निकलती है, और आपको पता है जो इंसिडेंट लाइट होती है उसको बोलते हैं आई नोट, और जैसे ये लाइट इसके अंदर से गुजरती है, पास थ्रू होती है ना, वैसे वैसे यहाँ पर एब्जॉर्प्शन का फिनोमिना होता है, और उस एब्जॉर्प्शन को आई एब्जॉर्प्शन से डिनोट करते हैं। ये बात मैंने मैं बता चुका हूँ। और जो लाइट रिमेन बचती है उसकी जो इंटेंसिटी होती है उसको बोलते हैं आई ट्रांसमीटर, I T बोलते हैं, है ना, उसको I T से डिनोट करते हैं। इस तरीके से लाइट का क्या हुआ, एब्जॉर्प्शन हो गया, और ये एब्जॉर्प्शन से क्या हुआ, इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आ गया, इस इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आ गया। वो डिक्रीमेंट किसकी रिस्पेक्ट में आता है, डी एक्स की, इसकी मोटाई की रिस्पेक्ट में आता है, इसकी थिकनेस की रिस्पेक्ट में, जिसको एक्स से डिनोट करते हैं, है ना, जिसको एक्स से डिनोट करते हैं अपने। जैसे जैसे मोटाई बढ़ती जाएगी, जैसे मान लो वन सेंटीमीटर की उसकी लेंथ है, तो उसकी इंटेंसिटी में इतना डिक्रीमेंट आ गया, उसकी तीव्रता में इतनी कमी आ गई, फिर मोटाई और बढ़ गई, उसकी तीव्रता में और कमी आ गई, तो, तो एक्स के रिस्पेक्ट में ये कमी आती है, जिसको अपने डिनोट करते हैं अपने डी आई, मतलब change in intensity with the respect of X, यानी थिकनेस। थिकनेस में चेंज आने पर, थिकनेस इंक्रीज होने पर इंटेंसिटी में चेंज आता है, जो कि नेगेटिव आता है। नेगेटिव यहाँ क्या शो करता है, कमी को शो करता है, है ना, जो कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, इंटेंसिटी के, इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट, मतलब इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट में डिक्रीमेंट आना शुरू हो जाता है जैसे जैसे इसकी मोटाई बढ़ती है, वैसे वैसे चेंज इन इंटेंसिटी में भी क्या आता है, डिक्रीमेंट आता है। इसका मतलब इसका मतलब चेंज इन इंटेंसिटी नेगेटिव होती है with the respect of thickness. जैसे जैसे मोटाई बढ़ती जाएगी बच्चों, वैसे वैसे इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट या कमी आनी शुरू हो जाएगी। आपतित विकिरणों की तीव्रता में धीरे धीरे कमी आनी शुरू हो जाती है, जो कि आई के क्या होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। इसका मतलब उसकी इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आना शुरू हो जाता है, उसको दिखाया गया इस फॉर्मूले में। ओके, ये फॉर्मूला यहाँ आपको मैं दिखा चुका हूँ। अगर आपने इसको डिफाइन करें, डेफिनेशन मैं आपको करवा चुका हूँ, दोबारा बता देता हूँ। When a monochromatic light is pass through a pure homogeneous medium, the decreases in, in the intensity of light with thickness of absorbing medium at any point x directly proportional to the intensity of incident light. Intensity of the incident light के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जैसे जैसे मोटाई में इंक्रीमेंट लगेगा वैसे वैसे इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट में भी डिक्रीमेंट आएगा। ये बताना चाह रहा है ये। जब एक वर्णीय प्रकाश को एक शुद्ध सजातीय माध्यम में से गुजारा जाता है तो किसी बिंदु x, x का मतलब क्या है यहाँ पर मोटाई, थिकनेस पर अवशोषित माध्यम की मोटाई के साथ प्रकाश की तीव्रता में कमी डी आई, डी आई प्रकाश की तीव्रता के समानुपाती होती है। जो वो तीव्रता आ रही है ना उसके समानुपाती होती है, मतलब जो उसमें डिक्रीमेंट आएगा, जो उसमें कमी आएगी, वो कमी उसकी इंसिडेंट लाइट में भी आएगी। समझ में आई बच्चों बात? चले आगे। तो ये हमने फॉर्मूला, ये हमने इसका ये देखा था कि ये फॉर्मूला हमने किया था लास्ट टाइम, और आपको पता है कि जब अपने प्रोपोर्शनल का निशान या प्रोपोर्शनल का साइन हटाते हैं ना समानुपाती का, तब एक कांस्टेंट आता है, कांस्टेंट को बोलते हैं के, के से करते हैं डिनोट। के का मतलब क्या बताया था मैंने आपको, मैं करवा चुका हूँ बच्चों बात ये, है ना। अब आगे करने जा रहे हैं आपको, अब अपने इसको ड्राइव करने जा रहे हैं, इसे कुछ फॉर्मूले ड्राइव करेंगे। बच्चे कहते हैं कि सर, सर अपने फॉर्मूला क्यों बना रहे हैं, क्योंकि हमें कैलकुलेशन करनी होती है, हमें न्यूमेरिकल करने होते हैं, हमें ये चीज़ निकालनी होती है बाय द कैलकुलेशन मेथड, हमें कैलकुलेटिव वैल्यू निकालनी है तो हमें फॉर्मूला ड्राइव करना होगा। सबसे पहले हमने क्या बात की थी कि D I upon D X directly proportional to the intensity of incident light, यानी आपतित प्रकाश की तीव्रता के समानुपाती होती है प्रकाश की तीव्रता में कमी या प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन जो कि नेगेटिव है, ऋणात्मक है, और मोटाई में परिवर्तन। मोटाई में परिवर्तन क्या हो रहा है, चेंज इन थिकनेस क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, इसके कारण इसकी इंटेंसिटी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, और ये इंसिडेंट इंटेंसिटी ये भी क्या होने लग जाएगी, intensity of the incident light वो क्या होने लग जाएगी, धीरे धीरे डाउनफॉल आना शुरू हो जाएगा। मैंने ये प्रोपोर्शनैलिटी का सिंबल हटाया, के कांस्टेंट आ गया और इसको इक्वेशन नंबर वन दे दिया था हमने, है ना, इक्वेशन नंबर वन दे दिया था। अब आपको पता है कि ये जब भी हम डेरिवेशन करते हैं तो सेम सेम जैसे डी आई का भाई है आई, तो डी आई के नीचे ले गया आई को, ताकि इक्वेशन को इजीली सॉल्व किया जा सके। तो हम आई को मैं यहाँ यहाँ क्या ले गया, नीचे ले गया, और डी एक्स को मैं यहाँ ले गया के डी एक्स, और माइनस का सिंबल मैंने यहाँ लगा दिया।
ओके, तो ये काम मैंने किया है। यहाँ तक बात समझ में आई? हम डेरिवेशन कर रहे हैं, यहाँ तक बात समझ में आई बच्चों? चले आगे, चलो ठीक है। अब इसका मतलब कुछ देखते हैं। The intensity I at any x at a distance x from start of medium can be found in terms of original intensity I naught as follow. ये कहते हैं कि जब मीडियम की स्टार्टिंग नहीं हुई है, ये मीडियम है, है ना, कोई भी मीडियम है, ये मीडियम है, इस मीडियम की स्टार्टिंग में जो इंटेंसिटी ऑफ द लाइट थी वो थी आई नोट, वो उसकी मेन इंटेंसिटी थी। और यहाँ पर इसकी डिस्टेंस की अभी शुरुआत नहीं हुई है तो x is equal to zero है। अभी यहाँ पर लाइट इंसिडेंट होने से पहले उसकी थिकनेस क्या है, जीरो है, क्योंकि अपनी अभी अपनी थिकनेस इसको पार ही नहीं किया, उसकी लाइट ने अभी इसको पार ही नहीं किया। तो उस time intensity of light I naught है, उस टाइम थिकनेस जीरो है, ये बताना चाह रहा है वो। समझ आई बच्चों बात? तो माध्यम की शुरुआत से दूरी x पर किसी भी बिंदु पर तीव्रता आई नोट को मूल तीव्रता के संदर्भ में प्रदर्शित किया जाता है या निम्नानुसार पाया जा सकता है। इसको आगे अपने निकालने जा रहे हैं बच्चों, ठीक है। अब आपको पता है कि इंटेंसिटी जो है वो तो I is equal to I naught है जब उसमें लाइट एंटर नहीं हुई मीडियम में, उस टाइम की बात कर रहा हूं। और उस टाइम मोटाई क्या है, थिकनेस क्या है, x is equal to zero, ये रहा है ना, x is equal to zero. अब हम क्या करने जा रहे हैं बच्चों, ये जो डी आई की वैल्यू है ना, ये डी आई की वैल्यू मान लो ये एब्जॉर्बिंग मीडियम है, तो डी आई की वैल्यू ये मान लो कि वन सेंटीमीटर की है, वन सेंटीमीटर तक हमने निकाल लिया। डी आई का मतलब होता है स्मॉल फॉर्म, स्मॉल फॉर्म की इंटेंसिटी, स्मॉल फॉर्म की थिकनेस, मतलब वन सेंटीमीटर की थिकनेस मान सकता हूं मैं। अगर मुझे पूरी बॉक्स की निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, मुझे पूरे बॉक्स की निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, उसको इंटीग्रेटेड करूंगा, उसका समाकलन करूंगा। मैं, मैं एक आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि आपकी बॉडी का डिफरेंशिएशन करता हूं मैं, अवकलन करता हूं आपकी बॉडी का, आपके शरीर का, तो क्या आएगा निकल के अवकलन? फटाफट बताओ बच्चों, मेडिकल वाले बच्चे बताओ कि अगर मैं अपनी बॉडी का डिफरेंशिएशन करता हूं, अवकलन करता हूं, तो क्या निकल के आता है, वैल्यू क्या आती है? सर वैल्यू आती है कोशिका, क्योंकि सबसे छोटे से छोटा भाग अपनी बॉडी का क्या होता है, वो कोशिका होती है, वो सेल होती है, है ना। तो सेल का अगर मुझे सेल से बॉडी बनानी है तो मैं सेल का क्या करूंगा, इंटीग्रेशन करूंगा, समाकलन करूंगा, जिससे मेरी पूरी बॉडी की फॉर्मेशन हो जाएगी। क्यों मैं ऐसा क्या कर रहा हूं, क्योंकि मुझे पता है मेरी बॉडी की सबसे स्मॉलेस्ट जो यूनिट है वो मेरी सेल है। अगर मैं सेल से सेल जोड़ता जाऊंगा तो मेरी बॉडी की फॉर्मेशन हो जाएगी। अगर मुझे बॉडी से सेल की तरफ जाना है तो मतलब उसको सबसे स्मॉल फॉर्म दिखानी है, तो इसका मतलब वो डिफरेंशियल फॉर्म है सेल, बॉडी की सेल एक डिफरेंशियल फॉर्म है। मुझे ये मुझे वन सेंटीमीटर का तो पता है, यहाँ जो डी लगाया है, डी का मतलब होता है वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर का एरिया पता है मुझे, पूरे एरिया का निकालनी है थिकनेस, मुझे पूरे एरिया की निकालनी है कि पूरे एरिया को कवर करने के बाद कितनी इंटेंसिटी में डिक्रीमेंट आया, मुझे वो निकालना है, तो मुझे इंटीग्रेशन करना पड़ेगा।
बच्चे सोच रहे हैं सर आपने डीप में क्या बता रहे हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको समझाना होता है, ये मेरा फर्ज है तो मैं करवाऊंगा चीज़ें। मैंने ये क्या किया, इसका इंटीग्रेशन किया है ना, और इंटीग्रेशन में मैंने लिमिट क्या लिया बच्चों, लिमिट का मतलब ये होता है कि जब मैं वहां से चला था इंसिडेंट लाइट लेकर के, तब उसकी लाइट की इंटेंसिटी क्या थी, आई नोट थी, जो कि उसकी मूल तीव्रता है, जो उसकी ओरिजिनल वैल्यू है। जैसे उसने पार किया तो उसकी इंटेंसिटी क्या बन गई, आई बन गई, ये आई। तो उसकी लिमिट क्या ली मैंने, आई नोट से आई, और, और उसकी लिमिट क्या ली है मैंने, x is equal to zero और x is equal to x, है ना। पहले उसकी मोटाई जीरो थी, थिकनेस जीरो थी, और कुछ पूरा पार करने के बाद उसकी मोटाई क्या मानी थी मैंने, x मैंने एग्ज्यूम की थी, वो मैंने रख दी। तो मैं लिमिट क्या ले रहा हूँ, जीरो से लेकर के x तक और आई नोट से लेकर के आई तक मैंने लिमिट ली, और डी आई अपॉन आई का और माइनस के डी एक्स का मैंने इंटीग्रेशन किया। आपको पता है कि, कि आपको ये बात पता है कि जब अपने इसका इंटीग्रेशन करते हैं डी, आपको पता है कि जब अपने डी एक्स बाई एक्स का इंटीग्रेशन करते हैं तो क्या आता है, एल एन एक्स आता होता है, ये फॉर्मूला होता है, या लोग एक्स, लोग एक्स आता होता है। एल एन का मतलब लोग एक्स एक ही बात है, सिंपल मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, नेचुरल लॉग की बात कर रहा हूँ, लोग एक्स बोल दो या एल एन एक्स बोल दो, बात एक ही है। तो यहाँ पर क्या वैल्यू आ गई, लोग आई की वैल्यू आ गई, डी आई अपॉन आई का मैं इंटीग्रेशन करता हूँ तो लोग आई आ गया, उसकी लिमिट क्या है, आई नोट से आई तक आ गई, है ना, वो मैं लगा दी बाहर। यहाँ पर माइनस की आपको बताया कि कभी भी कांस्टेंट का इंटीग्रेशन नहीं होता, तो कांस्टेंट तो ऑटोमेटिकली बाहर आ गया। अब मैंने x का इंटीग्रेशन, x का इंटीग्रेशन कर दिया dx का, dx से वो x में कन्वर्ट हो गया, यानी उसकी मोटाई जो मैंने वन सेंटीमीटर ली थी, अब यहाँ पूरे बॉक्स की क्या आ गई, थिकनेस आ गई by the help of integration, समाकलन करने पर, है ना। उसकी लिमिट क्या थी, जीरो थी पहले मोटाई, उसके बाद उसकी मोटाई x होगी। और आपको पता है कि आपको पता है जब उसको लॉग को सॉल्व करते हैं तो अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को माइनस करते हैं, ऊपरी सीमा में से निचली सीमा को माइनस करते हैं, अपर लिमिट से लोअर लिमिट को माइनस करते हैं, माइनस कर दो बच्चों, log I minus log I naught is equal to minus K x minus zero, है ना। जब इसको आपने सॉल्व किया, आपको पता है कि log I minus log I naught का फॉर्मूला क्या होता है, log m minus log n का फॉर्मूला क्या होता है। जब भी कोई log minus में होता है तो वो डिवाइड में कन्वर्ट हो जाता होता है बच्चों, है ना, ये डिवाइड में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये कन्वर्ट हो गया log I upon I naught में। आपको पता है ना माइनस जो होता है वो डिवाइड में कन्वर्ट हो जाता है जब अपन log में इसको बदलते हैं। तो वैल्यू क्या आ गई, log is equal to log I upon I naught is equal to minus K x. इसको सॉल्व किया तो माइनस के एक्स आ गया। अब आपको पता है log को एल एन बोल दो या log बोल दो, बात तो एक ही है। तो ये वैल्यू क्या आ गई, L N I upon I naught is equal to minus K x. इसको दे दो इक्वेशन नंबर थ्री। बच्चों यहां तक समझ में आई बात, जल्दी बोलो।
मैं एक ही चीज़ उस बच्चे को ध्यान में ध्यान में रख के कर, करवाऊंगा जिसको मैथ नहीं आती है। मुझे एक ही चीज़ बच्चों को समझानी है। चलते हैं आगे बच्चों। तो इस इक्वेशन नंबर थर्ड को आपको पता है कि इस एल को जब एंटी लॉग में कन्वर्ट करते हैं, इस लॉग को जिसका नेचुरल लॉग जिसको बोलते हैं, जिसका लॉग बेस ई है, इसका लॉग बेस जो होता है ना वो ई होता है, ई, और इसका जब एंटी लॉग की फॉर्म में लिखते हैं तो अब इसको अपने ऐसे भी लिख सकते हैं बच्चों। तो I upon I naught is equal to E minus K X, इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ये इसकी दूसरी फॉर्म है। बच्चे कहते हैं सर आप ऐसा क्यों कर रहे हो? बच्चों हम सिंप्लीफाई करते जा रहे हैं चीज़ों को, हम कॉम्प्लेक्स लेवल से उसको सिंप्लीफाई करते जा रहे हैं। लॉग का यूज इसलिए किया जाता है ताकि हमारी कैलकुलेशन सिंप्लीफाई तरीके से हो सके, हमें जोर ना आए कैलकुलेशन करने में, इसलिए लॉग का यूज कर रहा हूं मैं। तो यहाँ पर ये ई, ई का मतलब क्या है, एक्सपोनेंशियल, ऊपर पावर में आ गया माइनस के एक्स। इसको आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, जिसका लॉग बेस क्या होता है, ई हो, ई होता है, जिसकी बेस फॉर्म क्या होती है, ई होती है। तो आप इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हो, बात एक ही है, इसको आप और भी लगा सकते हो, चाहे आप ये लिखो चाहे आप ये लिख लो, बात एक ही है, है ना। अब यहाँ पर जो आई नोट था अपॉन में, ये इसके मल्टीप्लाई में चला गया, तो यहाँ I is equal to I naught E minus E की पावर माइनस के एक्स आ गया। ये फोर्थ इक्वेशन टिक कर लो बच्चों। ये हम फॉर्मूला ड्राइव कर रहे हैं फॉर फॉर न्यूमेरिकल सॉल्व, या हमें कैलकुलेशन करनी है तो उसके लिए हमारे काम आएगा। यहाँ तक बात क्लियर हुई, चलते हैं आगे बच्चों। अब आगे मैं क्या करने जा रहा हूँ, आगे मैं जो मैंने ये था ना एल एन की वैल्यू, और आपको बताया कि जब नेचुरल लॉग को लॉग बेस टेन में कन्वर्ट करते हैं, जब लॉग बेस टेन में कन्वर्ट करते हैं तो 2.303 से मल्टीप्लाई कर देते हैं किसी वैल्यू को। अगर मैं इसको 2.303 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये नेचुरल लॉग लॉग बेस टेन में कन्वर्ट हो जाएगा। बच्चे कहते हैं क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें कैलकुलेशन करनी है, हमें इसको इजी वे में कन्वर्ट करना है। तो मैंने क्या किया, उस एल एन को मैंने कन्वर्ट कर दिया लॉग बेस टेन में, तो मैंने क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया 2.303 log I upon I naught minus K X. Okay बच्चों, ये वैल्यू आ गई इसकी, है ना। अब मैं क्या, मैंने क्या किया, ये 2.303 को मैं यहां ले गया, इसके अपॉन में ले गया, के के अपॉन में, और माइनस के अपॉन 2.303 को के डैश दे दिया। के डैश एक प्रकार का कांस्टेंट है, एक प्रकार का नियतांक है। वैल्यू को इजी बनाने के लिए, कॉम्प्लेक्सिबिलिटी को सिंप्लिसिटी बनाने के लिए मैंने इसको के डैश, मैंने क्या माना, वो तो वो तो साइंटिस्ट ने माना है, है ना। तो के डैश इसको बोल दिया गया, जो कि एक कांस्टेंट है, उस कांस्टेंट का नाम आगे आएगा, बताऊंगा आपको मैं, ठीक है। तो log I upon I naught is equal to minus K dash X की वैल्यू आ गई, इसको दे दो नंबर इक्वेशन नंबर फिफ्थ। क्या दे दो इसको, इक्वेशन नंबर फिफ्थ, है ना। ठीक है बच्चों, यहां तक बात समझ में आई। अब बात आती है कि ये सर इसका मतलब क्या है, इसको फिफ्थ इक्वेशन को मैंने सिक्स्थ इक्वेशन में कैसे कन्वर्ट किया। बच्चों एक बात ध्यान रखना, जो अब ये श्लोक की बात कर रहा हूँ इसका बेस क्या है, टेन है, टेन।
उसका था ई, है ना, नेचुरल लॉग का था क्या था, ई, ई बेस था। तो उसने अपने, उसमें अपने पावर क्या लेके आए थे, ये जो नेचुरल लॉग था इसका बेस क्या होता है, ई होता है। तो इसका एंटी लॉग मैंने कन्वर्ट किया तो ई की पावर में आया, लेकिन इसका बेस जो होता है वो टेन होता है, टेन, टेन। तो इसके, इसकी पावर में क्या आएगा, इसको मैं एंटी लॉग की फॉर्म में लिखूं तो क्या आएगा, तो आई इस लॉग को मैं इस लॉग इस यहाँ ये अंडरस्टूड है कि यहाँ लॉग बेस टेन है, आप लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, इसको टेन लगा दो कोई दिक्कत नहीं है, अंडरस्टूड है ये। तो इस लॉग बेस टेन को, इस लॉग बेस टेन को मैं यहाँ पर एंटी लॉग की फॉर्म में ले आया, तो, तो क्या वैल्यू क्या आएगी, क्या वैल्यू आएगी, टेन, टेन यहाँ लगा दिया, टेन की पावर माइनस के डैश एक्स आ जाएगा, और ये आई नोट इसके अपोन में था, मैं यहाँ इसके मल्टीपल में ले आया, तो इक्वेशन क्या निकल के आ गई, ये निकल के आ गई। ये इसकी लॉग फॉर्म में क्वेश्चन, लॉग बेस टेन की फॉर्म में क्वेश्चन है, ये इसकी लॉग बेस टेन की फॉर्म में क्वेश्चन है। और ये वाली जो, जो, जो थी क्वेश्चन, ये इसकी नेचुरल लॉग की फॉर्म में थी, ये नेचुरल लॉग की फॉर्म में है और ये इसकी लॉग बेस टेन की फॉर्म में है। तो ये टू क्वेश्चन आ गई आपकी। ओके बच्चों चले आगे। वेयर, अब के डैश का मतलब क्या है, के डैश का मतलब यहां पर हम करने जा रहे हैं बच्चों, यहां तक बात समझ में आई ना, पहले ये बताओ कमेंट सेक्शन में, यहां तक सब कुछ समझ में आया? चले आगे चलते हैं बच्चों, शाबाश बच्चों। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में तुरंत लिखना, सर ये समझ नहीं आई, अब दोबारा इसको एक्सप्लेन करना। तो जब भी डाउट क्लास होगी मैं तुरंत आपको एक्सप्लेन कर दूंगा बातों को, चिंता नहीं करनी आपने। तो के डैश की वैल्यू क्या है, K is K upon two point three zero three is, is called extinction coefficient of the substance. इसको एक्सटिंक्शन कोफिशिएंट बोलते हैं, एब्जॉर्बिंग मीडियम भी बोलते हैं। एग्जाम्पल एब्जॉर्बिंग मीडियम जो कि एक्सटिंक्शन कर रहा है किसका, इंटेंसिटी ऑफ लाइट का, जहां पदार्थ का विलोपन गुणांक कहा जाता है इसे, अर्थात अवशोषित माध्यम की बात कर रहे हैं, उसकी वैल्यू है ये, जो कि कांस्टेंट है, जो कि नियत है, है ना। एब्जॉर्बिंग मीडियम की वैल्यू क्या है, नियत होती है, कांस्टेंट होती है, के डैश उसको बोला जाता है। चलते हैं आगे। This quantity now called absorption coefficient और एब्जॉर्प्टिविटी ऑफ द सब्सटेंस। इसको अब, अब इसको अब एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट भी, भी बोला जाता है और इसकी एब्जॉर्प्टिविटी भी बोला जाता है, यानी इस मात्रा को पदार्थ का अवशोषण गुणांक या अवशोषण भी कहा जाता है। तो log minus log I upon I naught की वैल्यू क्या होती है, is called absorbance of the medium. इसको बोलते हैं एब्जॉर्बेंस ऑफ द मीडियम, यानी, यानी एब्जॉर्बेंस का हम क्या बोलते हैं, अवशोषण की क्षमता, मीडियम की अवशोषण की क्षमता से डिनोट किया जाता है। बच्चों ये, ये वैल्यू है, ये सारी सारी वैल्यू कांस्टेंट वैल्यू है, इसको आप या, याद करते जाओ, है ना, हमें फॉर्मूला ड्राइव करने में दिक्कत नहीं आती है। बच्चों आगे इसका फिजिकल सिग्निफिक-, वो सिग्नि-, फिजिकल सिग्निफिकेंस करने जा रहे हैं बच्चों, है ना, उसके बारे में देखते हैं इसका भौतिक महत्व क्या है। The physical significance of extinction coefficient और absorptivity follow more clearly from equation fifth which can be written.
वो कहते हैं कि अगर इसका एक्सटिंक्शन कॉफिशिएंट की बात करें, इसकी एब्जॉर्प्टिविटी की बात करें, इसकी विलोपन गुणांक की बात करें, या इसके अवशोषिता की बात करें, जो उसका अवशोषण गुणांक है, जो विलोपन गुणांक है, विलोपन हो रही है ना उसकी इंटेंसिटी, तीव्रता विलोपित हो रही है, खत्म हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है, अगर उसके कोफिशिएंट या गुणांक की बात करें तो हम ये कहता है कि इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस जो है ना, भौतिक जो महत्व है, वो इक्वेशन नंबर फिफ्थ से अपने आराम से समझ सकते हैं। अब इक्वेशन नंबर पाँच का है, ये देखो, इसको पकड़ लो, इस इक्वेशन को पकड़ के वहाँ ले जाओ, मैं ले गया, आ जाओ बच्चों, ये ले गया मैं, ये हमारी इक्वेशन नंबर फिफ्थ थी। अब इसको ये मॉडिफाई कर रहा है और मॉडिफाई करके एक न्यू फॉर्मूला निकाल रहा है जिससे हम इसकी फिजिकल सिग्निफिकेंस को समझ सकते हैं और उसका फॉर्मूला ड्राइव कर सकते हैं और न्यूमेरिकल को सॉल्व कर सकते हैं। तो log I upon I naught is equal to minus K dash X, fifth question number है। मैंने क्या किया, इस एक्स को सिंप्लीफाई करने के लिए यहाँ ले गया अपॉन में, वन अपॉन एक्स की फॉर्म में ले गया, है ना। तो one upon x log I upon I naught minus K dash, okay, यहाँ तक बात समझ में आई। मुझे इस माइनस के सिंबल को बदलना है तो मैं इस इक्वेशन को क्या करूँगा, क्या करूँगा, इसको मैंने बदल दिया, log I naught, log I upon I naught को मैंने पहले, मैंने हालाँकि इसको पहले ही बदल देना चाहिए था, ये माइनस का सिंबल हटा दो तो ये पहले ही मुझे बदल देना चाहिए था, मैंने एक्स को यहाँ रिप्लेस नहीं करना था। अगर मैं एक्स को यहाँ रिप्लेस ना करूँ एक बारी, अगर मुझे ये माइनस का सिंबल हटाना है ना बच्चों, ये माइनस का सिंबल हटाना है तो मैं क्या करूँगा, log I naught upon I में कन्वर्ट कर दूंगा, जिससे ये माइनस माइनस वाला सिंबल हट जाएगा। अब मैं इस x को यहाँ लेकर के आऊँगा, वन अपॉन एक्स, तो क्या वैल्यू आ गई, ये वैल्यू आ जाएगी वन अपॉन एक्स, मतलब लास्टली वैल्यू ये आएगी one upon x log I naught upon I, यहाँ पर माइनस का सिंबल हट गया तो मैंने इसकी वैल्यू क्या कर दी, पलट दी, है ना। बात समझ में आई बच्चों बात। अब मैं क्या कर रहा हूँ, एज्यूम कर रहा हूँ if log I naught अब आई की वैल्यू वन है तो के डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन अपॉन एक्स हो जाएगी। अगर इसको मैंने पूरे को वन मान लूँ, इस पूरे को वन मान लूँ, वन एक है इसकी वैल्यू, तो के डैश की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, वन अपॉन एक्स की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ तक बात समझ में आई, चलें आगे। तो we know that if log I naught upon I की वैल्यू वन है, लॉग आई नोट अपॉन की वैल्यू क्या है, वन है, तो लॉग को हटा दो। आपको पता है लॉग को हटाते ही यहाँ पर क्या आ जाता है, दस आ जाता है, टेन आ जाता है। क्यों? क्योंकि एंटी लॉग की फॉर्म है इसकी, टेन आ जाता है, और जो कि उसका बेस है, बेस क्या है, टेन है, यहाँ पर टेन आ गया, है ना। तो आई नोट अपॉन आई की वैल्यू क्या होगी, is equal to ten हो जाएगी। तो आई की वैल्यू क्या आएगी, इस आई की वैल्यू, इसकी जो इंटेंसिटी है, जो अंदर एंटर कर गई है उसकी बात, आफ्टर एब्जॉर्प्शन, जो जिसने एब्जॉर्ब किया है वो इंटेंसिटी, ये आई क्या है, एब्जॉर्प्शन वाली इंटेंसिटी है, ये क्या है, मूल, मूल तीव्रता है, यानी उसकी ओरिजिनल इंटेंसिटी है जब उसने एंटर नहीं किया था, ये आफ्टर एंटरिंग है, ये एंटर, एंटर इसने जब, सॉरी आफ्टर नहीं बोलूंगा, ड्यूरिंग एंटरिंग, जब उसने उसको अंदर प्रवेश कर लिया तब की इंटेंसिटी, और ये उसकी जब उसने अंदर एंटर नहीं किया तब की इंटेंसिटी। समझ आइए बच्चों बात? तो आई नोट अपॉन आई की वैल्यू क्या आएगी, दस आएगी। मुझे आई की वैल्यू निकालनी है तो मैं कैसे निकालूंगा, मुझे आई की वैल्यू निकालनी तो आई मैं क्या करूंगा, यहाँ ले जाऊंगा, आई मैं यहाँ ले गया और वहाँ क्या आ गया, आई नोट अपॉन टेन आ गया। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, I is equal to one upon ten I naught, ये वैल्यू आ गई, एक फिजिकल सिग्निफिकेंस आ गया। अगर इसको, अगर उसको और देखें तो ये वैल्यू आती है बच्चों। समझ आई बच्चों बात? आपको ये स्क्रीन शायद विजिबल नहीं होगी बच्चों, मैं आपको दोबारा बता दूं। ये देखो, वो हालांकि स्क्रीन थोड़ी सी बड़ी थी तो आपको शायद विजिबल ना हुई हो। We know that if log I naught upon I is equal to one, ये मैं दोबारा इसको एलेबोरेट कर रहा हूँ, वो स्क्रीन थोड़ी सी बड़ी थी तो आपको विजिबल ना हुई हो, मैं जानता हूँ। लॉग आई नोट अपॉन को आई को मैंने वन माना है तो मैं लॉग का सिंबल हटाऊंगा। आपको पता है लॉग बेस टेन है यहाँ पर, लॉग बेस टेन का सिंबल हटाते ही यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चों, टेन आ जाएगा, जो कि एंटी लॉग है। तो आई नोट अपॉन आई की वैल्यू जब टेन है तो आई की वैल्यू क्या होगी? आई का मतलब क्या है, जब इंटेंसिटी जब एंटर कर रही है, जब इंसिडेंट लाइट यहाँ पर जब लाइट ने एंटर किया तब तो आई नोट थी, जब अंदर एंटर होगी एब्जॉर्प्शन होगी तो उसको आई बोल दिया गया। वो आई की वैल्यू क्या आएगी, आई की वैल्यू निकालने सिंपल सा तरीका है बच्चों, कैसे निकालेंगे आपको बिल्कुल सिंपल वे में पता है, है ना। अगर इसको निकालें, आई की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो आई को मैं इधर ले गया, ले गया बच्चों, ठीक है, और आई नोट अपॉन में टेन ले आया, जिसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, I is equal to one upon ten, I naught की वैल्यू आ गई। अब इसको थोड़ा सा इलेबोरेट करते हैं। हेंस एक्सटिंक्शन कोफिशिएंट और absorptivity may be defined as follow. Extinction coefficient और absorptivity is the reciprocal of the thickness. बिल्कुल वो थिकनेस के रेसिप्रोकल होती है, जैसे जैसे थिकनेस बढ़ती जाती है वैसे वैसे उसकी एब्जॉर्प्टिविटी भी बढ़ती जाती है। मोटाई बढ़ रही है बच्चों, मोटाई बढ़ रही है तो एब्जॉर्प्शन बढ़ेगा ही, एब्जॉर्प्टिविटी इंक्रीज ही होएगी, एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट भी इंक्रीज ही होगा, वैल्यू बढ़ रही है ना बच्चों, बात समझ में आई। तो at which the intensity of the light falls to one tenth of the it its original intensity, जो उसकी ओरिजिनल इंटेंसिटी है, ये इसकी ओरिजिनल इंटेंसिटी है बच्चों, ये इसकी मूल तीव्रता है, उसका वन टेंथ यानी उसका दसवां हिस्सा, उसका दसवां हिस्सा वैल्यू होगी किसकी, इंटेंसिटी जो उसने एब्जॉर्ब की है। ओरिजिनल वैल्यू का दसवां हिस्सा ही क्या होगा, उसका टेंथ, टेंथ हिस्सा जो होगा वो उसका एब्जॉर्प्शन में जा रहा होगा। ये बात समझाने की कोशिश की है इसने। Light falls to one tenth of the its original value, इसलिए विलुप्त होने की गुणांक या अवशोषणशीलता को परिभाषित किया जा सकता है, क्योंकि विलुप्त होने वाले गुणांक या शोषण की मोटाई की पारस्परिकता है। जैसे जैसे मोटाई बढ़ेगी वैसे वैसे अवशोषण गुणांक बढ़ेगा, वैसे वैसे अवशोषण क्षमता बढ़ेगी, वैसे वैसे जिस प्रकार जिस पर प्रकाश की तीव्रता उसके मूल मान के दसवें भाग पर गिरेगी, मतलब उसके मूल मान का दसवां होगी, दसवां हिस्सा होगी, टेंथवा पार्ट होगी। ये उसने कंक्लूजन निकाला, ये मेन बात है। आपको सिंपल एक मेन बात ध्यान रखनी है बच्चों, बस ज़्यादा ध्यान नहीं देना आपने, फोकस ये करना है। इस वाले इस वाले को स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों। आपको मेन बात ये ध्यान रखनी है, जब किसी मोनोक्रोमेटिक लाइट को इंसिडेंट किया जाता है तो उसकी जो इंटेंसिटी में जो चेंज आता है वो नेगेटिव आता है due to respect of increase of thickness. Thickness बढ़ने से उसकी इंटेंसिटी में चेंज आता है जो कि नेगेटिव आता है, मतलब उसकी इंटेंसिटी में कमी आती है। वो कमी डिपेंड करती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी पे, है ना। उसमें उसमें डिक्रीमेंट आएगा, उसमें डिक्रीमेंट आएगा अगर उसमें आएगा तो। तो इस तरीके से हमने बात की है, इसका हमने फॉर्मूले ड्राइव किए हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, साथ साथ इसको पढ़ते जाओ। सारा मैंने लैम्बर्ट लॉ कंप्लीट करवा दिया। अब लैम्बर्ट लॉ का advance version Beer Lambert law अपने कल करेंगे। Lambert law, Beer Lambert law complete हो जाएगा अपना कल तक, और अपने दो फोटो केमिस्ट्री के लॉ भी कंप्लीट हो गए। आज हमारे एब्जॉर्प्शन लॉ का फर्स्ट लॉ कंप्लीट हो गया। इस तरीके से हमारे चार लॉ, फोर लॉ हमारे कल कंप्लीट हो जाएंगे, हमारे चार नियम कल कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद फिर हम नया टॉपिक शुरू करेंगे और विद इन टू या थ्री लेक्चर्स और पढ़े हैं आपके, ये मान लो चार लेक्चर पढ़े, चार लेक्चर में आपकी ये यूनिट कंप्लीट हो जाएगी बच्चों। ओके बच्चों, मिलते हैं फिर कल। बाय बच्चों। कोई डाउट हो मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में लिख करके। किसी को ये लेक्चर आज का समझ नहीं आया तो मुझे तुरंत व्हाट्सएप पे मैसेज करेगा, सर ये बात समझ नहीं, इसको एक्सप्लेन करो। जो बच्चे अब शाम को क्लास नहीं लगा पा रहे वो सुबह नौ बजे क्लास लगाओ। जो बच्चे नौ बजे क्लास नहीं लगा पा रहे बारह बीस पे लगाओ। मैं बात कर रहा हूँ BSc 2nd Year की। जो बच्चे 3rd ईयर वाले हैं, 3rd ईयर वालों का टाइम स्लॉट आपको पता है, मॉर्निंग में जो जो टाइम स्लॉट फिजिकल केमिस्ट्री का दिया हुआ है बच्चों, उसमें जो भी आपकी पेंडिंग क्लास रहती है उसमें वो क्लास आप लगा लिया करो। ओके, मिलते हैं फिर, बाय बच्चों, थैंक यू।